नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? जैसा कि थंबनेल में दिखाई दे रहा है आप लोगों को, स्कूल लेक्चर राजनीति विज्ञान की शुरुआत कहां से करें, यानी कि राजनीति विज्ञान से आप स्कूल लेक्चर की तैयारी करने का मानस बना रहे हैं या फिर एक बहुत बड़ी भर्ती जो आने वाली है उसकी तैयारी अभी से आप लोग करना चाहते हैं, तो उसके लिए वीडियो आप लोगों के लिए काफी उपयोगी होगा। जैसे कि राजनीति विज्ञान शुरुआत कहां से करें, पहली बार राजनीति विज्ञान से स्कूल लेक्चर का एग्जाम देने वाले अभ्यर्थियों के लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ वह साथी, वो मित्र जो स्कूल लेक्चर का एग्जाम दिया, लेकिन हजारों विद्यार्थी जो स्कूल लेक्चर के एग्जाम में न्यूनतम अंक भी प्राप्त नहीं कर पाए या जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ, किसी कारण से वो रह गए, उनके लिए भी वीडियो काफी महत्वपूर्ण रहेगा। मुझे लगता है कि राजनीति विज्ञान विषय से तैयारी करने का प्रारंभिक जो स्टेप होना चाहिए वो कक्षा इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी और आरबीसी की किताब से उन्हें शुरुआत करनी चाहिए। आइए वो कौन-कौन सी किताबें हैं जिनसे हमें एक बार शुरुआत करनी चाहिए। मैं सबसे पहली जो किताब आप लोगों के सामने रख रहा हूं वो है कक्षा 11 की राजनीति विज्ञान की किताब। ये आरबीएससी की जो अभी वर्तमान में पाठ्यक्रम नहीं है, एनसीईआरटी से पहले जो पाठ्यक्रम था कक्षा 11 का, ये किताब आपको कहीं से भी मिल जाएगी। इस किताब को आप अवश्य लें और इसके प्रत्येक टॉपिक को पढ़ें। भले इन किताबों के टॉपिक पाठ्यक्रम में आपके फर्स्ट ग्रेड के पाठ्यक्रम में नहीं है, फिर भी इन्हें पढ़िए और यहां से देखिए आपको कौन-कौन से बहुत, यानी कि एक ही किताब में दो भाग है जिसमें राजनीति विज्ञान की परिभाषा, परिचय, प्रकृति, क्षेत्र, व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद, राजनीति विज्ञान का अन्य समाज विज्ञानों के साथ में संबंध, राज्य की अवधारणा, राज्य का स्वरूप, राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत, सामाजिक समझौता सिद्धांत, सरकार के स्वरूप, सरकार के रूप, सरकार के अंग, शक्ति पृथकीकरण। ये जो पूरी की पूरी जो किताब है विशेष रूप से आप लोगों के लिए काफी उपयोगी साबित होगी, इसे आप अवश्य लें। और इसका जो भाग अ है ये तो लगभग आपके स्कूल लेक्चर के पाठ्यक्रम में कहीं न कहीं ये टॉपिक आप लोगों को मिलेंगे। लेकिन जो भाग ब है ये आप लोगों के फर्स्ट पेपर में राष्ट्रीय आंदोलन वाले पार्ट में काम आ सकता है। राजनीति विज्ञान में संविधान का कुछ पार्ट आप लोगों के लिए संवैधानिक विकास इसमें काम आ सकता है। और भी लगभग ये भी चाहे फर्स्ट पेपर या सेकंड पेपर कहीं न कहीं भाग ब भी इसका आप लोगों के लिए उपयोगी है। तो राजनीति विज्ञान के मूल आधार और भारत के राष्ट्रीय आंदोलन और संवैधानिक विकास कक्षा 11 की जो इस किताब में दे रखे हैं, ये आप लोगों के लिए काफी उपयोगी होंगे। वर्तमान में कक्षा इलेवेंथ में एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू है और राजनीतिक सिद्धांत नाम की जो ये किताब आप लोगों को दिखाई दे रही है ये बहुत महत्वपूर्ण है। भले ही इसमें से प्रश्न एक भी नहीं आए, लेकिन आपकी यानी कि विजन कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए, किसी टॉपिक के बारे में आप लोगों का माइंड को विस्तारित करने के लिए, उसका धरातल या बेस तैयार करने के लिए इस किताब को आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। देखिए, राजनीतिक सिद्धांत, स्वतंत्रता, समानता, न्याय, अधिकार, नागरिकता, राष्ट्रवाद, धर्मनिरपेक्षता, शांति और विकास, जो आपके पाठ्यक्रम में नहीं है उनको भी एक बार इसमें से पढ़ लेना चाहिए। मुझे नहीं लगता कोई नुकसान होने वाला है। हालांकि ये किताब पढ़ना बड़ा मुश्किल काम है, इसमें बहुत सी चीजें नए प्रकार की है, समझ में नहीं आती है, लैंग्वेज अलग प्रकार की है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ चीजें इसमें आप लोगों को यूनिक मिलेगी जो कहीं पर भी आप लोगों को नहीं मिलेगी। तो प्रत्येक टॉपिक को ठीक से पढ़ें, भले ही आप लोगों को चीजें याद हो या ना हो, इन्हें आपको पढ़ना जरूरी है और शॉर्ट नोट्स आप लोगों को बनाने चाहिए ताकि विषय के बारे में आप लोगों का फाउंडेशन जो है, आप लोगों का आधार है, वो तैयार होगा। कक्षा 11 में ही एनसीईआरटी की जो दूसरी किताब है, जो है भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार, यह आप लोगों के लिए काफी महत्वपूर्ण है, इसको भी आप लोग जरूर देखें। भारत के संविधान के संदर्भ में कुछ ऐसे तथ्य, कुछ ऐसे फैक्ट इस किताब में भी आप लोगों को मिलेंगे जो अन्य किताबों में आप लोगों को नहीं मिलेंगे। भारत का संविधान क्यों और कैसे, भारतीय संविधान में अधिकार, चुनाव, प्रतिनिधित्व, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, संघवाद, स्थानीय स्वशासन, संविधानिक जीवंत दस्तावेज और संविधान का राजनीतिक दर्शन। मुझे लगता है प्रत्येक टॉपिक, प्रत्येक अध्याय आप लोगों के लिए बहुत अधिक उपयोगी है, इसे अवश्य पढ़ें आप लोग। यहां अस्त व्यस्त मैटर जरूर दे रखा है, व्यवस्थित नहीं दे रखा है, संपूर्णता भले ही प्रत्येक टॉपिक में नहीं हो, हो सकता कुछ इसमें त्रुटियां भी हो सकती, फिर भी आप लोगों को एक बार इसका अध्ययन करना है और गंभीरता से अध्ययन करना है। और जो फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम के अनुकूल जो महत्वपूर्ण तथ्य है, जो महत्वपूर्ण फैक्ट है, उनके आपको शॉर्ट नोट्स इन किताबों के आप लोगों को अवश्य तैयार करने चाहिए। अगली जिस किताब के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूं, यह बहुत महत्वपूर्ण साबित होगी आप लोगों के लिए स्कूल लेक्चर फर्स्ट ग्रेड के लिए। स्वतंत्र भारत में राजनीति। चूंकि भारतीय संविधान में हम बहुत कुछ पढ़ते हैं और भी भारतीय संविधान की गतिशीलता के संदर्भ में, आजादी के बाद की जितने भी घटनाएं हैं, जितने भी जन आंदोलन हैं, जितनी भी परिस्थितियां हुई हो, कहीं ना कहीं से हमारे फर्स्ट ग्रेड के पाठ्यक्रम में हैं। और मुझे लगता है कि यह किताब यदि आप लोग पढ़ लेंगे तो आप लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, आप लोगों का आत्मविश्वास बढ़ जाएगा कि वास्तव में इस विषय के बारे में मुझे बहुत कुछ आता है। और इन्हें बहुत गंभीरता से आप लोगों को पढ़ना है इन किताबों से। और टॉपिक जरा देखिए, राष्ट्र निर्माण की चुनौतियां, बहुत गजब का यह अध्याय है जिसमें आप भारत पाक विभाजन, जिसमें आप देशी रियासतों के एकीकरण, राज्यों के पुनर्गठन के संबंध में चर्चा पढ़ोगे। दूसरा, एक दल के प्रभुत्व का दौर, इसमें आप उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ के तीनों आम चुनाव के बारे में आप लोग अध्ययन कर पाएंगे। नियोजित विकास की चुनौती, इसमें आप लोग भारत में विकास के जो मॉडल थे, ऑपरेशन फ्लड है, हरित क्रांति, उसके बारे में आप लोग अध्ययन करेंगे। भारत के विदेश संबंध में भारत पाकिस्तान, भारत चीन संबंध, भारत की विदेश नीति, अध्याय पांच में कांग्रेस प्रणाली की चुनौतियां, पुनर्स्थापना, बहुत सी ऐसी बातें यहां आपको मिलेगी जो अन्य कहीं नहीं मिलेगी। लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट, जन आंदोलन में भारत में आजादी के बाद जो आंदोलन हुए, क्षेत्रीय आकांक्षाओं में मणिपुर, जम्मू कश्मीर, पूर्वोत्तर की समस्याओं के बारे में आप लोग पढ़ेंगे और भारतीय राजनीति में नए बदलाव। ये नौ अध्याय बहुत महत्वपूर्ण है। मेरा तो यह कहना है, अक्सर मैं इस बात को कहता हूं कि स्वतंत्र भारत में राजनीति की किताब तो उन लोगों को भी पढ़नी चाहिए जिनका पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं, जिन्हें प्रतियोगिता परीक्षाओं से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन देश की राजनीति की समझ विकसित यदि आप लोगों में करनी है, यदि भारत की आज तक की राजनीति को आप लोगों को समझना है, तो इस किताब को आप लोगों को अवश्य पढ़ना चाहिए। और फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चर के लिए तो ये रामबाण है। लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण एक वह किताब जिसके सीधे सीधे टॉपिक आप लोगों के पाठ्यक्रम में है, वो कक्षा ट्वेल्थ की एनसीईआरटी समकालीन विश्व में राजनीति। इसका तो एक एक लाइन आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। मैं एक और जानकारी आप लोगों के साथ साझा कर लेता हूं कि पिछला जो स्कूल लेक्चर का एग्जाम हुआ, जिसमें अधिकतम विद्यार्थी जिसके न्यूनतम अंक प्राप्त नहीं कर पाए, जिसमें सब्जेक्ट में 150 में से 60 अंक प्राप्त नहीं कर पाए, उन विद्यार्थियों को बताना यह चाहूंगा कि स्वतंत्र भारत में राजनीति और समकालीन विश्व की राजनीति से 12 प्रश्न हूबहू लाइन टू लाइन, मैंने प्रश्न संख्या भी लिख रखी है, इन दोनों किताबों में से आए। कितनी बड़ी हेल्प हो सकती है आप लोगों के लिए। यदि इन किताबों से आने वाला एक भी प्रश्न आप लोगों के लिए गलत नहीं हो तो कितना पक्ष मजबूत हो सकता है आप लोगों का। इस किताब में आप लोगों को इतने तथ्य मिलेंगे, इतना फैक्ट मिलेंगे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से संबंधित, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से लगाकर आज तक की विश्व की राजनीति जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, शीत युद्ध से दौर जिसमें आप लोगों के प्रारंभ होता है, सीधे सीधे आप लोगों के पाठ्यक्रम में भी है। आइए देखते हैं शीत युद्ध का दौर, द्विध्रुवीयता का अंत, समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व, सत्ता के वैकल्पिक के अंदर, समकालीन दक्षिणी एशिया, अंतर्राष्ट्रीय संगठन जिसमें आप यूएनओ और भी कई महत्वपूर्ण फैक्ट आप लोगों को पता चलेंगे। ये अध्याय भले ही आप लोग छोड़ सकते हैं, पर कोई ज्यादा टाइम लगेगा नहीं, दो घंटे लगेंगे, आप लोग पढ़ लेंगे। पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन और वैश्वीकरण, ये बहुत महत्वपूर्ण अध्याय है जो मैंने स्वतंत्र भारत की राजनीति और समकालीन विश्व की राजनीति के जो 18 अध्याय जो इन दोनों किताबों में हैं, ये तो आप लोगों को पढ़ने ही चाहिए। हम मार्केट से हजारों रुपए खर्च करके बड़े-बड़े ग्रंथ उठाकर लेकर आ जाते हैं, लेकिन जो सुलभता से हम लोगों के लिए हैं उन किताबों की तरफ हम देखते भी नहीं, उनको पढ़ते भी नहीं है, और वही हमारा कदम बहुत घातक साबित होता है। शुरुआत जीरो से करनी चाहिए, शून्य से शुरुआत होती है। आप जब तक इन किताबों को नहीं अध्ययन करेंगे तब तक आपका बेस मजबूत नहीं होगा, जब तक आपका आधार मजबूत नहीं होगा। पता नहीं कब इन किताबों को आप लोगों ने पढ़ रखा है, आज से बहुत समय पहले आप लोगों ने पढ़ रखा है, सात आठ साल पहले आप लोगों ने इन किताबों का अध्ययन किया है, और वो भी उस गंभीरता से आप लोगों ने इन किताबों का अध्ययन नहीं किया होगा जितनी गंभीरता से अब आप लोगों को इसका अध्ययन करने की आवश्यकता है।
आरबीएससी की जो वर्तमान में नहीं है, कक्षा ट्वेल्थ में ये जो राजनीति विज्ञान की किताब है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणा है, भाग अ, जिसमें आप लोग न्याय, शक्ति, सत्ता, वेदता, धर्म, स्वतंत्रता, समानता, राजनीतिक समाजीकरण, संस्कृति और सहभागिता, उदारवाद, समाजवाद, मार्क्सवाद, गांधीवाद, नियोजित विकास, नीति आयोग, पर्यावरण, भारत वैश्वीकरण, नवीन सामाजिक आंदोलन, सामाजिक और आर्थिक न्याय और महिला आरक्षण। कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। वह टॉपिक है जो आपको अन्य किताबों में बड़ी मुश्किल से मिलते हैं और ये कहीं न कहीं से आपके फर्स्ट ग्रेड के पाठ्यक्रम के अंतर्गत है। और इसका जो भाग ब है वो भारत का संविधान है पूरा का पूरा। प्रारंभिक समझ विकसित करने के लिए भारतीय संविधान को यहां से पढ़ना चाहिए। कुछ तथ्यात्मक त्रुटियां इनमें मिल सकती है, लेकिन वो आप जैसे जैसे तैयारी करेंगे, इसको पढ़ने के बाद जब दूसरी किताबों में आप आएंगे तो वो त्रुटियां आप लोगों के दूर हो जाएगी। इसमें संविधान का भाग तीन, चार, पांच, छह आप लोगों को मिलेगा। इसके अलावा जो लोकतंत्र के समक्ष जो चुनौतियां हैं वो आपको मिलेगी। इसके अलावा भारत की विदेश नीति, आईआर से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण तथ्य और फैक्ट आप लोगों को यहां से मिलेंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है ये भी, इसको भी आप लोगों को अध्ययन करना चाहिए। विशेष रूप से इस कक्षा के माध्यम से मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं कि एक स्टूडेंट के मन में सबसे पहला प्रश्न यह होता है कि मैं कहां से तैयारी करूं, कहां से शुरुआत करूं। तो उस प्रश्न का उत्तर मैंने इस वीडियो में देने की कोशिश की कि आपको शुरुआत कहां से करनी है। आपको कक्षा 11 और कक्षा 12 में जो एनसीईआरटी और आरबीएससी की जो छह किताबें हैं उनसे आप लोगों को शुरुआत करनी चाहिए। एनसीईआरटी की दो ट्वेल्थ में, दो इलेवेंथ में और एक एक आरबीएससी की ये जो छह किताबें हैं, यहां से आप स्कूल लेक्चर की तैयारी की शुरुआत कीजिए। जब इन किताबों को ठीक से आप लोग पढ़ लें तब आपको सोचना चाहिए कि अब हमें अगली किन पुस्तकों का चयन करना चाहिए। उस अगले वीडियो में हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन यदि आप कक्षा ट्वेल्थ की इन दोनों किताबों का अध्ययन करना चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल पर आप लोगों को पूरे के पूरे स्वतंत्र भारत की राजनीति और समकालीन विश्व में राजनीति, इन दोनों किताबों का यदि आप ठीक से अध्ययन करना चाहते हैं तो कंप्लीट हमने YouTube पर इनको पढ़ा रखा है। आप यदि हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे YouTube चैनल पर तो टोटली 26 वीडियो में स्वतंत्र भारत में राजनीति और 20 वीडियो में समकालीन विश्व में राजनीति के टोटल 46 वीडियो आपको मिलेंगे। मुश्किल से 35 या 38 घंटे में आप चाहें तो पूरी की पूरी इन दोनों किताबों को आप ठीक से पढ़ सकते हैं। कम से कम 12 से 13 प्रश्न आप लोगों के सुरक्षित हो जाएंगे। हम कोशिश करेंगे कि 11वीं और इन किताबों को भी यूट्यूब के माध्यम से आप लोगों के पास में पहुंचाए। ओवरऑल ये जो छह किताबें मैंने बताई है, आप पिछले हुए पेपरों को मिलान कर लेना, लगभग 25 से 30 प्रश्न मैं कहूंगा इन छह किताबों में से आ रहे हैं लगातार, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है।
25 से 30 प्रश्न अपने आप में बहुत बड़ी बात है। जहां 150 में से 60 प्रश्न सही नहीं हो रहे, वहां यदि इन छह किताबों में से 25 से 30 प्रश्न आ रहे हैं दाएं बाएं से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, तो इनका अध्ययन आप लोगों के लिए बहुत जरूरी हो जाता है। यदि आप स्कूल लेक्चर फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे मोबाइल ऐप पॉलिटिकल एकेडमी को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इसे डाउनलोड करेंगे, ये हमारे ऐप का जो है आप लोगों को दिखाई देगा लोगो, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहां जाकर फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चर से संबंधित आप जो है डेमो कक्षाएं देख सकते हैं। आपको यदि उचित लगता है हमारा कंटेंट और हमारा मैटर तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। आ, आप लोगों को अंतिम सलाह देना चाहूंगा कि बिना भर्ती का इंतजार किए अभी से जुड़ जाइए। पॉलिटिकल साइंस एक ऐसा विषय हो चुका है जिसमें कम से कम आठ से नौ महीने भूमिगत होकर तैयारी जब तक आप लोग नहीं करेंगे तब तक इर्द गिर्द भी नहीं पहुंच पाएंगे। बहुत ही मजबूत तैयारी चाहिए, बहुत ही सटीक तैयारी चाहिए, उचित मार्गदर्शन में तैयारी चाहिए, बिना थके बिना रुके अनवरत आप लोगों को तैयारी चाहिए। यदि सात आठ महीने आप लोग दे सकते हैं, भूमिगत हो सकते हैं, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। कैसा लगा हमारा वीडियो आप लोग जरूर बताइए। अगले वीडियो में आप लोगों को बताएंगे कि पश्चिमी जो विचारक है, राजनीतिक विचारक है, उनके संदर्भ में आप लोगों को किन किन पुस्तकों से अध्ययन करना चाहिए। आ, आप सबका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। Thank you, thank you very much.